हेलो एंड welcome दोस्तों इस वीडियो में आपको Video editing करना सिखाने वाला हूँ। एडिटिंग करना आपने सीख लिया है तो दोस्तों ये चीज़ आपके जीवन में बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। हो सकता है अगर आप कभी भी यूट्यूब स्टार्ट करो तो तब भी ये वीडियो editing आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। अगर आप व्हाट्सएप पे अपनी खुद की स्टेटस बना के स्टेटस अपलोड करना चाहते हो तो इसमें भी Video editing बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो आप वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखना, मैं आपको सारी की सारी चीज़ें आपको बारीकी से बता दूंगा। अगर आप वीडियो को पूरा देखोगे तो आप 101% वीडियो edit करना सीख जाओगे। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों मैं आपको पावर डायरेक्टर से Video editing करना सिखाने वाला हूं। तो चलिए हम पावर डायरेक्टर को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों पावर डायरेक्टर ओपन हो चुका है तो आपको यहाँ पर जाना है, न्यू प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, अब आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो दोस्तों आपको यहाँ पर अपने प्रोजेक्ट का नाम लिख देना है। दोस्तों यहाँ पर मैंने अपने प्रोजेक्ट का नाम लिख दिया है शीला की जवानी। तो दोस्तों आप अगर यूट्यूब पे वीडियो बनाना चाहते हैं तो आपको ये वाला सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप स्टेटस के लिए या फिर इंस्टाग्राम के लिए आप वीडियो एडिट करना चाहते हैं तो आप इन दोनों में से कोई सा भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मुझे यूट्यूब के लिए वीडियो बनाना है तो मैं ये वाली साइज़ यहाँ पर चूज़ कर लेता हूँ। दोस्तों उसके बाद आपकी गैलरी में जितने भी सारे वीडियो हैं वो सब यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो आपको जो भी वीडियो एडिट करना है उसको आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। मान लीजिए मुझे ये वाला वीडियो एडिट करना है तो मैं इसे यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। मैं इस वीडियो पे यहाँ पर प्लस वाले पे आइकन पे यहाँ पर क्लिक करूँगा तो ये वीडियो यहाँ पर आ चुका है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो दोस्तों ये देख सकते हो ये वीडियो हमारा यहाँ पर आ चुका है एडिटिंग करने के लिए। दोस्तों सबसे पहले हमें अपने वीडियो को कट कर लेना है। जो पार्ट हमारे लिए काम का नहीं है हमें वो उस पार्ट को हमें यहाँ पर डिलीट कर देना है। तो ऐसा आप वीडियो को कट कैसे कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। आपको यहाँ पर पेंसिल वाले आइकन पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद मुझे मान लीजिए वीडियो यहाँ से कट करना है तो मुझे यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लोगो बना हुआ है, यहाँ पर मुझे सिंपल यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो ये देख सकते हैं मेरा वीडियो जो है दो पार्ट में यहाँ पर कट हो चुका है, एक ये वाला पार्ट और एक ये वाला पार्ट। तो ये वाला पार्ट की मुझे ज़रूरत नहीं है तो मैं इसे यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मेरा वीडियो जो है कटिंग हो चुकी है इसकी पूरी कंप्लीट। दोस्तों अगर आप अपने वीडियो को बीच में से कट करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। तो मैं आपको बीच में से भी कट करके बता देता हूँ। तो आपको यहाँ पर वीडियो पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर फिर से पेंसिल पे क्लिक कर देना है। पेंसिल पे क्लिक करने के बाद आपको फिर से यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और ये आपका वीडियो फिर से कट जाता है। तो मैं इसको फिर से यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ। तो मेरा वीडियो जो है इतना ही बचा है। तो मैंने आपको बता दिया आप वीडियो को किस तरह से आप कट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों मुझे इस वीडियो की थोड़ी सी ब्राइटनेस बढ़ानी है, इस वीडियो को थोड़ा सा मुझे क्वालिटी में लाना है। तो उसके लिए मैं फिर से यहाँ पे क्लिक करूँगा। उसके बाद मैं पेंसिल पे क्लिक करूँगा। पेंसिल पे क्लिक करने के बाद मुझे यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ये ऑप्शन है।
दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन है एडजस्टमेंट का, तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ये ब्राइटनेस का ऑप्शन है, तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। तो दोस्तों हम यहाँ से अपनी ब्राइटनेस आप अपने हिसाब से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं अपने वीडियो की थोड़ी सी ब्राइटनेस यहाँ पर बढ़ा देता हूँ। तो मुझे कुछ इतनी ब्राइटनेस चाहिए। तो उसके बाद मैं वीडियो प्ले करके बता देता हूँ आपको। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर अपनी वीडियो की ब्राइटनेस। तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ कि आप अपने वीडियो में कोई भी गाना या फिर बैकग्राउंड सॉन्ग कैसे डालें। तो दोस्तों उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। या आप देख सकते हैं यहाँ पर म्यूजिक का लोगो बना हुआ आ रहा है, तो आपको सिंपल यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है म्यूजिक वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके पास जितने भी म्यूज़िक हैं वो सब के सब यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो मान लो मुझे ये वाला म्यूज़िक लगाना है, तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और फिर यहाँ पे प्लस वाला आइकन पे क्लिक करता हूँ, तो मेरा म्यूज़िक यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद मैं फिर यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ, तो ये मेरा गाना यहाँ पर चलने लगा है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं गाना बहुत ज़्यादा लंबा है और मेरी वीडियो छोटी है। तो अब मैं आपको ये म्यूज़िक भी कट करना बता देता हूँ कि म्यूज़िक को हम कैसे कट करते हैं। तो मुझे म्यूज़िक यहाँ तक ही चाहिए, तो उसके बाद मुझे म्यूज़िक यहाँ तक ही चाहिए। उसके बाद मैं यहाँ पर म्यूज़िक वाली लाइन पे टच करता हूँ। उसके बाद फिर से मैं पेंसिल पे टच करता हूँ। पेंसिल पे टच करने के बाद आप देख सकते हैं ये फिर से वही की वही स्टेप है। तो मैं यहाँ से अपना ये म्यूज़िक कट कर देता हूँ। म्यूज़िक यहाँ पर आप देख सकते हैं दो पार्ट में यहाँ पर फिर से कट हो चुका है। तो अब मैं ये दूसरे वाला पार्ट यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ। तो मैंने ये पार्ट यहाँ पर डिलीट कर दिया। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरी वीडियो में मैंने म्यूज़िक भी ऐड कर दिया है। दोस्तों अब मैं इस वीडियो में आपको इफेक्ट्स भी जोड़ के बता देता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आपको यहाँ पे जाना है इफेक्ट्स वाले ऑप्शन पे, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ बहुत सारे यहाँ पर इफेक्ट्स आ जाएंगे, ठीक है दोस्तों। दोस्तों ये बहुत सारे इफेक्ट्स यहाँ पर सामने आपके सामने आ गए हैं। दोस्तों उससे पहले आपको वीडियो को 2-3 पार्ट में आपको यहाँ पर कट कर देना है। एक पार्ट में मैं इसे यहाँ पर कट कर देता हूँ, दूसरा पार्ट में इसको यहाँ पर कट कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। उसके बाद ये पहला वाला पार्ट है, तो मैं इस पहले वाले पार्ट में आपको कुछ भी इफेक्ट्स करके बता देता हूँ। तो फिर आपको इस इफेक्ट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने बहुत सारे इफेक्ट्स आ जाएंगे, तो आप कौन सा भी इफेक्ट का आप उपयोग कर सकते हैं। मान लीजिए मैं इस वाले का उपयोग करता हूँ, तो अब मैं आपको वीडियो प्ले करके बता देता हूँ मेरी वीडियो किस तरह से प्ले होगी, ठीक है दोस्तों। दोस्तों अब दूसरा पार्ट ये है, तो मैं इसमें कुछ नया इफेक्ट्स आपको डाल के बता देता हूँ। तो मैं फिर से इफेक्ट्स वाले ऑप्शन पे जाता हूँ। यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे इफेक्ट्स हैं। मान लीजिए मैं वेटिंग वाले इफेक्ट्स को यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये इफेक्ट्स कितना अच्छा है, तो इससे आपकी वीडियो और भी अच्छी लग रही है। उसके बाद मैं तीसरे वाले पार्ट पे जाता हूँ, फिर से इफेक्ट्स पे जाता हूँ। तो दोस्तों मैं यहाँ पर ये वाला इफेक्ट्स यहाँ पर अप्लाई कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। दोस्तों अब मैं आपको पूरी वीडियो प्ले करके बता देता हूँ कि हमारी वीडियो कैसे चलेगी।
दोस्तों इस वीडियो में एडिटिंग के लिए अभी तो बहुत सारे काम और बाकी हैं, पर मैं आपको सिर्फ और सिर्फ इतनी ही एडिटिंग बताऊंगा, क्योंकि मैं आपको सारी की सारी एडिटिंग एक साथ बता दूंगा तो आप सब भूल जाओगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। हम वीडियो को यहाँ से आप सेव कर सकते हैं दोस्तों अपनी गैलरी में। दोस्तों यहाँ से आप अपनी वीडियो की क्वालिटी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपको वीडियो कौन सी क्वालिटी में आपको यहाँ पर सेव करना है, और उसके बाद आप इस तरीके से अपनी वीडियो को सेव कर सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरीके से आप भी वीडियो एडिट कर सकते हैं। आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। धन्यवाद।